नमस्कार आप देख रहे हैं प्रयाग एक्स्प्रेस ने हूँ आपको बता दे कावड यात्रा में अवय धसलहा रखे हुए कावड ये दवंगाईयों को दंगा फैलाने से रोका ना माने तो फिर लाठी से ठोका इसलिए SSP बरेली के पत से हटा दिये गए प्रभाकर चौधरी आपको बता दे प्रभाकर चौधरी एक रिमानदार IPS ऑफिसर है इसलिए भाजपा सरकार ने इनका आठ साल में अठारा बार अपता बादला किया है ट्रैम डिपार्टमेंट हेट श्रियोम निंदें त्रिपाथी के साथ प्रयाग एक्स्प्रेस न्यूस टीम परदस्ती ले जाने की कोशिस करने लगे और यह लगा कि से शांती भंग हो सकती है और यह गए परंपरागत तरीके से अगर निकलेगा तो फिर आगे के लिए भी और भी समस्या हैंगी काफी समझाया गया लगवक चार गंटे लोग नहीं माने उसके बाद तिर यह एग्रेसीव होने लगे पीछे डीजे करके बहुत ही अबद्रता और सारी चीजे करना सुरू कर दिये और उसमें जो है किसी ने कुछ ऐसा भी प्रतीत हो रहे कि इनके पास कुछ अवैद वेपन भी थे कटा भी था किसी के पास ऐसी सूच ना मिली उसके बाद यह निरने लिया गया और इन पर हलका बल प्रियोग करके भीर को डिस्पर्स कर दिया गया अब इसमें कटोर दाराओं में मुगदमा लिख रहे हैं कि गहर परंपरा के तरीके से महोल को घराब करने के लिए इस तरह का प्रियास किया जग्या है अभी सारे जगों पे शांती है हमारी पुलिस जो है वो पेट्रोलिंग कर रही है और जो भी लोग इसमें हैं जो लोगों के अरिस्टिंग की जाएगी और तगडी कठोरता हुआई की जाएगी आगे संबार को ऐसी और कोई घटना है नहीं किलियर कट सीधा सा मैसेज है फोर्स डिपलाय थी लोगों को समझाया गया और पहले से फोर्स थी हमारा मुख्यू देसे कि आपस में कोई परागात या जीद करने की कोशिज करेगा तो हम उसको कठोरता से निटेगे